Hello students, myself Patel Riya. आज हम ग्रामर का टॉपिक पढ़ेंगे हिंदी में, chapter 9 विशेषण। टॉपिक का नाम है विशेषण, एडजेक्टिव। विशेषण का मीनिंग होता है कैसा और कितना, यानी कि कोई भी चीज़ हो वो कितनी है और कैसा है, उसके पे से विशेषण हम पहचानते हैं। विशेषण की डेफिनेशन है व्याख्या, यानी जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम शब्द की विशेषता बताते हैं वे विशेषण कहलाते हैं। जो शब्द संज्ञा या सर्व संज्ञा या सर्वनाम शब्द की विशेषता, यानी वो विशेषता बताते हैं, वे शब्द क्या कहलाते हैं? विशेषण। आपको एक पिक्चर्स दिया है, गुब्बारे लेकर आया ढेर, गुब्बारे लेकर आया ढेर, ढेर यानी बहुत सारे। देखो आया मोटा शमशीर, शमशीर गुब्बारे वाला कैसा आया? मोटा शमशीर। हरे, बैंगनी, लाल, सफ़ेद, कौन से कौन से रंग का लेकर आया? डिफरेंस रंग, green, brown, red, white, difference रंग के गुब्बारे लेके आया। कौन? मोटा शमशेर। रंगों के है कितने भेद, रंगों के कितने भेद यानी डिफरेंस कलर्स के बलून्स है, गुब्बारे यानी बलून। कोई लंबा कोई गोल, उसके भी डिफरेंट शेप है गुब्बारे के भी, कोई लंबा है तो कोई गोल है। लाओ पैसे ले लो मोल, पैसे लाओ और गुब्बारे ले लो। गुब्बारे लेकर आया ढेर, गुब्बारे कितने लेकर आया? ढेर सारे यानी बहुत सारे। देखो आया मोटा शमशेर, शमशेर आया गुब्बारे लेके, शमशेर कैसा है? मोटा। हरे, बैंगनी, लाल, सफ़ेद, कैसे रंग के गुब्बारे हैं? हरे, बैंगनी, लाल, सफ़ेद। रंगों के है कितने भेद, रंगों के कितने भेद है? डिफरेंस कलर के है बलून्स। सी, कोई लंबा कोई गोल, कोई लंबा है तो कोई गोल है। लाओ पैसे ले लो मोल, पैसे लाओ और गुब्बारे ले लो। आपको ये पिक्चर्स पे से कुछ क्वेश्चंस दिए हैं, वो आपको आंसर में लिखने। ओके, बताइए कितना और कैसा। गुब्बारे कितने हैं पिक्चर्स में? गुब्बारे कितने हैं? 4, तो गुब्बारे 4 है। नेक्स्ट, गुब्बारे कैसे हैं? गुब्बारे कैसे हैं? गुब्बारे कोई गोल तो कोई लंबा है। शमशेर कैसा है? शमशेर मोटा है। बच्चे कितने हैं? कितने बच्चे हैं पिक्चर्स में? 2, तो बच्चे 2 है।
बच्चों, आपने कितना और कैसा के बारे में बताया। कितना और कैसा बताने वाले यही शब्द विशेषण कहलाते हैं। कितना और कैसा, कोई कितना और कैसा है, वो शमशेर कैसा है मोटा, तो वो कैसा है मोटा। और कितना, गुब्बारे कितने हैं, गुब्बारे चार है। गुब्बारे कैसे हैं, तो कोई गुब्बारे लंबे तो कोई गोल है, डिफरेंट शेप्स है गुब्बारे के भी। तो कैसा और कितना यह बताने वाले शब्द क्या कहलाते हैं, विशेषण। शब्द अनेक प्रकार की विशेष विशेषता अथवा गुण बताते हैं। जैसे शब्द अनेक प्रकार की विशेषता अथवा गुण बताते हैं, जैसे रंग रूप, लाल, पीला, सुनहरा, सुंदर, चमकीला आदि। रंग रूप में कैसा होता है रंग रूप? लाल, पीला, सुनहरा, सुंदर, चमकीला आदि। आकार, आकार कैसा होता है? छोटा, गोल, मोटा, ऊंचा, लंबा आदि। आकार कैसे कैसे प्रकार के होते हैं, डिफरेंस होते हैं, छोटा, गोल, मोटा, ऊंचा, लंबा आदि। गुण दोष, अच्छा गुण दोष में कैसे टाइप के गुण होते हैं? अच्छा, बुरा, चालाक, मूर्ख, बहादुर आदि। माप तोल, माप तोल दो मीटर, सौ ग्राम, दस लीटर आदि। माप तोल करना हो कोई कोई भी चीज़ में तो वो उसके डिफरेंस कौन से होते हैं? दो मीटर, सौ ग्राम, दस लीटर आदि। संख्या, संख्या पाँच, दस, सौ, तीसरा, छठा आदि। संख्या संख्या किस प्रकार किसमें बताई जाती है? पाँच, दस, सौ, तीसरा, छठा आदि। अवस्था, अवस्था यानी कोई अमीर, बूढ़ा, जवान, बीमार आदि। अवस्था किस अवस्था कैसे बताई जाती है? अमीर, बूढ़ा, जवान, बीमार आदि। ऐसे विशेषता, विशेषता चैप्टर का नाम विशेषण, विशेषण यानी कि ये शब्द जो हमने अभी पढ़े अनेक प्रकार की विशेषता अथवा गुण बताते हैं। उन कोई ना कोई विशेषता अथवा गुण, तो विशेषता और गुण में रंग रूप, तो रंग फर्स्ट फर्स्ट वन is रंग रूप, तो रंग रूप में लाल, पीला, सुनहरा, सुंदर, चमकीला आदि। आकार, आकार में कैसा आकार होता है? डिफरेंस आकार होते हैं, कोई छोटा, गोल, कोई मोटा, ऊंचा, लंबा आदि। गुण दोष, गुण दोष में भी डिफरेंस गुण दोष होते हैं, अच्छा, बुरा, चालाक, मूर्ख, बहादुर आदि। माप तोल, कोई भी चीज़ आपको मापनी हो या आपको तो कोई कोई भी किसी में भी माप तोल में तो वो कपड़ा हो तो दो मीटर सौ ग्राम, कोई भी चीज़ हो वस्तु तो तो उसको ग्राम में मापते सौ ग्राम। फिर कोई भी लिक्विड्स पदार्थ को आपको मापना हो प्रवाही तो वो लीटर में दस लीटर आदि। संख्या, संख्या किससे किसमें बताई जाती है? पाँच, दस, सौ, तीसरा, छठा आदि। अवस्था, अवस्था यानी अवस्था, अमीर, बूढ़ा, जवान, बीमार आदि। जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम शब्द की विशेषता बताते हैं वे विशेषण कहलाते हैं। विशेषण किसे कहते हैं? तो जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम शब्द की विशेषता बताते हैं वे विशेषण कहलाते हैं। संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द विशेषण कहलाते हैं। ये शब्द कैसा या कितना बताते हैं। विशेषण कई बातें बताते हैं, अच्छा, बुरा, आकार, रंग, संख्या, माप तोल आदि। विशेषण कई बातें बताते हैं। विशेषण कई बातें, कौन सी कौन सी बातें बताते हैं? अच्छा, बुरा, आकार, रंग, संख्या, माप तोल आदि। आपको क्लास वर्क चैप्टर नोटबुक में लिखना है, okay. And exercise, next exercise, प्रश्न के उत्तर लिखिए। विशेषण शब्द क्या बताते हैं? विशेषण शब्द कैसा और कितना बताते हैं? मीठा आम में विशेषण शब्द कौन सा है? मीठा आम में विशेषण शब्द मीठा है। चित्रों को सही विशेषण शब्द से मिलाइए। आपको नीचे कुछ चित्र दिए हैं और उन बीच में उनकी नाम है, तो वो कौन सा मैच किस चित्र पे होगा वो आपको विशेषण से मैच the following करना है, ओके।
तो आपको इधर पिक्चर्स दिए सी, तो बूढ़ा, तो बूढ़ा, तो इधर बूढ़ा कहाँ दिख रहा है पिक्चर्स में, तो बूढ़ा पे मैच करने का। नेक्स्ट मीठा, तो मीठा तो मैंगो, आम, आम कैसा होता है? मीठा, तो मीठा पे विशेषण हुआ उसका, तो मीठा पे मैच करने का। रंगीन, रंगीन यानी डिफरेंट कलर्स, बलून की बलून्स डिफरेंट कलर में होते हैं तो रंगीन। अनेक, अनेक तो इधर स्टार्स, मैनी स्टार्स एक है या ढेर सारे, बहुत सारे, तो अनेक, तो अनेक पे स्टार्स पे मैच होगा। सुंदर, सुंदर इधर लड़की, लड़की की पिक्चर्स दी तो लड़की कैसे दिख रही है? सुंदर, तो सुंदर पे मैच करने का। काला, काला तो इधर बर्ड्स कौवा कैसा दिया है? काला, तो काला पे मैच करने का। नेक्स्ट क्वेश्चन, खाली स्थानों में सही शब्द भरिए। इधर आपको ब्रैकेट में कुछ शब्द दिए हैं और फिल इन द ब्लैंक्स दिए, वो आपको फिलिंग द ब्लैंक्स अंदर खाली स्थानों में लिखने की कौन सी कहाँ पे मैच होगी वो। ओके, मीठा, बड़े, पाँच, एक। फर्स्ट, वरुण डैश साल का है, तो इसमें से आपको फिल इन द ब्लैंक्स में से ब्रैकेट में से वरुण डैश साल का है, तो आंसर में क्या आएगा? पाँच। वरुण पाँच साल का है। सेकेंड वन इज उसे डैश सेब खाना अच्छा लगता है। उसे कैसा खाना अच्छा लगता है? मीठा, विशेषण में मीठा, तो उसे मीठा सेब खाना अच्छा लगता है। थर्ड वन इज वह एक डैश घर में रहता है। वह एक कैसे घर में रहता है? तो इधर ब्रैकेट है, वह एक बड़े, वह एक बड़े घर में रहता है। फोर वन इज उसके घर में डैश बगीचा है। उसके घर में एक, एक बगीचा है। प्रश्न फोर, अपने आसपास देखकर बताइए। फर्स्ट, आसमान कैसा है? आसमान का, आसमान कैसा है? आसमान कैसा रंग का होता है? नीला। कैसा रंग का होता है? नीला। सेकेंड वन इज सड़क का रंग कैसा है? सड़क का रंग कैसा है? सड़क यानी रोड, रोड का रंग कैसा होता है? काला। हाँ, थर्ड वन इज आपके घर में कितने कमरे हैं? आपके घर में कितने कमरे हैं? जितने हो उतना, उतने आपको लिखने के। ओके, दो हो तो दो, चार हो तो चार, एक हो तो एक। ये एक्सरसाइज आपको आपकी नोटबुक में लिखनी है। एंड क्लास वर्क में मैं जो लिख रही हूँ वो आपको कंटिन्यू आपकी नोटबुक में लिखना है। ओके, गुब्बारे कितने हैं? पिक्चर्स में देख के बताने के गुब्बारे कितने हैं? फोर, तो चार। तो आंसर में क्या लिखने का? गुब्बारे चार है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुब्बारे कैसे हैं? कितने और कैसे, वो विशेषण शब्द बताते। गुब्बारे कैसे हैं? गुब्बारे लंबे और गोल है। शमशेर कैसा है? शमशेर गुब्बारे लेके आया और कैसा शमशेर है? मोटा। आंसर में क्या आएगा? मोटा। बच्चे कितने हैं? बच्चे कितने हैं? पिक्चर्स में टू, तो दो।
कितना और कैसा बताने वाले यही शब्द विशेषण कहलाते हैं। रंग रूप, लाल, पीला, सुनहरा, सुंदर, चमकीला। सेकंड वन is आकार, छोटा, गोल।
रंग रूप, यह ये शब्द अनेक प्रकार की विशेषता अथवा गुण बताते हैं। रंग रूप, लाल, पीला, सुनहरा, सुंदर, चमकीला। आकार, छोटा, गोल, मोटा, ऊंचा, लंबा आदि। गुण दोष, अच्छा, बुरा, चालाक, मूर्ख, बहादुर। माप तोल, दो मीटर, सौ ग्राम, दस लीटर आदि। संख्या, पाँच, दस, सौ, तीसरा, छठा आदि। अवस्था, अमीर, बूढ़ा, जवान, बीमार आदि। विशेषण किसे कहते हैं? विशेषण की व्याख्या। विशेषण जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम शब्द की विशेषता बताते हैं वे विशेषण कहलाते हैं। विशेषण किसे कहलाते हैं? कि कोई भी शब्द हो वो संज्ञा या सर्वनाम शब्द की विशेषता बताते हैं, वे क्या कहलाते हैं? विशेषण। ये क्लास वर्क पूरा पेज आपको आपकी नोटबुक में लिखना है, ओके।